हेलो बच्चों, तो देखिए लास्ट वीडियो में हमने क्या सीखा था, सर्वनिष्ठ संक्रिया को सीखा था, समुच्चयों का सर्वनिष्ठ कैसे निकालते हैं। और उससे पिछले वीडियो में हमने सम्मिलन सीखा था समुच्चयों का। एक बार शुरू में जाते हैं, देखो जब यहाँ पर हमने किसकी बात की थी शुरुआत में, जब हमने गुणधर्मों की बात की थी समुच्चयों में संक्रियाएं कितनी होती हैं करके, तो हमने तीन तरह की देखी थी, समुच्चयों का सम्मिलन, समुच्चयों का सर्वनिष्ठ और समुच्चयों का अंतर। अब दो के बारे में तो हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, एक दो उदाहरण भी कर चुके हैं। अब आज तीसरा वाला हम पढ़ेंगे और साथ में दो तीन क्वेश्चन करेंगे प्रश्नावली के, ठीक है। तो अब अंतर पढ़ते हैं आज। तो ये रहा समुच्चयों का अंतर। अब कोई चाहे तो इससे पढ़ सकता है, मैं इसको भेज दूंगा, और बाकी मैंने नोट्स बनाए हैं। तो समुच्चयों का अंतर यानी डिफरेंस ऑफ सेट्स, घटाना है हमने दो समुच्चयों को। अगर ए समुच्चय में से बी को आप घटा रहे हो तो ए के अवयव में से वह अवयव, ए के वह अवयव जो बी के नहीं हो, ठीक है, ए के वह अवयव होने चाहिए जो बी के नहीं होंगे। यानी इसमें क्या है कि ए के अवयव आएंगे और जो बी में है वो वाले नहीं आएंगे। और बी माइनस ए का मतलब बी के अवयव आएंगे लेकिन ए के नहीं आएंगे उसमें, समझ गए। जो ए के हैं उनको हटाना पड़ेगा। मान लो ए में आपके पास एक दो तीन था और बी में आपके पास दो था, तो अगर मैं ए माइनस बी कहूँगा तो ए के अवयवों में से बी के अवयवों को हटा दोगे, ए वन और टू को हटा दोगे थ्री। अब ऐसे ही अगर मैं आपसे कह दूँ बी माइनस ए, तो क्या होगा आपके पास, बी में दो है और ए में दो है, एक दो आ रहा है, तो बी के अवयवों में से घटाओगे जो पहले आ रहा है, दो में से दो को घटाओगे तो फाइव, यानी कुछ नहीं आएगा, जीरो को फाइव कहते हैं ना, ऐसे। अब जरा देखो अठारहवां उदाहरण, ए दिया है बी दिया है, ए माइनस बी और बी माइनस ए निकालो कह रहा है। अब जरा इसे समझो, जब ए माइनस बी निकाल रहे हो तो ए के अवयवों को देखोगे और बी वालों को इसमें से हटा दोगे। बी में कौन कौन है, दो चार छः आठ, तो दो चार छः आठ तो है ही नहीं ना, बचे क्या एक तीन पाँच, ये लिख दोगे। अब ऐसे ही जब बी माइनस ए करना है तो बी में से हटाओगे ए के अवयवों को, यानी बी वालों को ध्यान रखोगे, जो ए में है उनको नहीं लिखोगे। दो है, चार है और छः है, सिर्फ आठ जो है उसमें नहीं है तो आठ आ जाएगा इसका आंसर। समझ में आया ना। जब ए माइनस बी कह रहे हैं तो ए को देखो और उसके अवयवों को लिखो, लेकिन बी वालों को मत लिखना, जो बी में है वो ए में है तो ए में से हटा दो उनको। और बी माइनस ए में बी के अवयवों को लिखो, लेकिन ए में जो है उनको मत लिखना, समझ रहे हो ना। बस इतना सा है। एक और देख लो, ए के दिया है, ए के दिया है, आपसे बी माइनस बी कह रहा है, तो किसको ध्यान दोगे, वी वाले को देखो ध्यान, तो वी के सारे अवयवों को लिखोगे, लेकिन किसको नहीं लिखोगे जो ए में बी में है। तो एक वन है, वन हटा दोगे, ये नीचे वन है ना, एक आई भी है हटा दोगे, और के नहीं, के तो है ही नहीं, यू है तो यू को भी हटा दोगे, बचा क्या ई और ओ, ये आंसर। अब ऐसे जब बी माइनस बी कर रहे हो इसमें से, तो बी को देखोगे और ए वालों को नहीं लिखोगे। ए में जो है ए एक ए है, एक आई है, एक यू है, तो बचेगा क्या, सिर्फ के और ये आंसर आ जाएगा।
समझ गए ना? घटाना तो सबसे आसान है, कुछ भी नहीं करना है। ऐसे एक चीज़ और है इसमें जो दी गई है कि ए माइनस बी हो गया, ए इंटरसेक्शन बी हो गया, बी माइनस ए हो गया, तीन चीज़ें जो हैं इनमें कुछ भी कॉमन नहीं होता कह रहा है। अगर आपको ए और बी दो ऐसे समुच्चय बना के दे देना, ए और बी, अब ए माइनस बी निकालोगे, ये निकालोगे और ये निकालोगे, तो तीनों में कुछ भी कॉमन नहीं दिखेगा। मतलब जो ए माइनस बी में अवयव होंगे ना वो यहाँ नहीं होंगे और वो यहाँ भी नहीं होंगे, मतलब इन तीनों में आपस में कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं होगा। तो हमने ये लिखा है कि तीनों जो है ये परस्पर असंयुक्त होते हैं। इसका मतलब क्या है कि इन दो का किन्हीं दो का, इनमें से कोई भी, या ये और ये ले लो, ये या ये ले लो, कोई भी दो लो, उनका उभयनिष्ठ एक रिक्त समुच्चय होता है, या रिक्त मतलब कुछ भी नहीं होता कॉमन। समझ गए ना? तो यही इनका असंयुक्त समुच्चय होते हैं ये तीनों। अब कभी कभी आएगा तो इस मान लो टिक करने के, तो ध्यान रखना, एक तो ए माइनस बी हो गया, एक बी माइनस ए हो गया, दो तो ऐसे आ जाएंगे, तीसरा ए इंटरसेक्शन बी हो गया। इन तीनों में कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं होता है, यानी इन तीनों में से किसी भी दो का अगर आप इंटरसेक्शन करोगे तो वो क्या आएगा, रिक्त समुच्चय आएगा। समझ गए ना? चलो अब प्रश्नावली में आते हैं, फिर जितना अभी तक सीखा है इससे से होंगे। तीन क्वेश्चन कर रहे हैं आज। पहला क्वेश्चन कह रहा है प्रत्येक युग्म का सम्मिलन निकालो, यानी यूनियन निकालो। यूनियन क्या होता है, पहले वाले के अवयव दूसरे के अवयव दोनों को लिखते हैं मिक्स करके, ए यू बी दोनों को लिखेंगे, और जो दोनों में आ रहा होगा दो बार उसको एक ही बार लिखते हैं। तो एक्स और वाई दिया है, एक्स यूनियन वाई निकाल रहे हो तो एक तीन पाँच लिखो, फिर एक दो तीन भी लिखो, लेकिन आपको पता है कि एक और तीन तो दो बार है तो उसको नहीं लिखोगे, एक तीन पाँच लिखोगे, और इस वाले में से सिर्फ दो आएगा क्योंकि एक और तीन तो पहले से लिखे हुए हैं, तो एक दो तीन पाँच आ गया। ठीक है, ऐसे ए और बी में देखो, ए यूनियन बी में ए ई आई ओ यू तो आएंगे ही आएंगे, और इसमें से ए नहीं आएगा दोबारा, एक बार हो गया है, बी यहाँ नहीं था तो बी भी आएगा, सी भी नहीं था तो सी भी आ जाएगा। ठीक है, जो दो बार है उसको एक ही बार लिखना है बस। अगला क्वेश्चन है ए बराबर एक्स एक प्राकृत संख्या है, यानी एक दो तीन चार पाँच छः चलता रहेगा, और तीन का गुणज भी है, यानी अब प्राकृतिक संख्या में तीन का गुणज क्या होता है, तीन छः नौ बारह, ये हमने लिख दिया इसको अच्छी तरह से। और बी में क्या है, कह रहा है एक्स संख्या जो है वो छः से कम है और प्राकृत संख्या है, छः से कम प्राकृत क्या होगी, एक दो तीन चार पाँच, यानी ये छः नहीं होगा, इसको सही कर लेना, संख्या छः से कम, हाँ छः से कम करें तो पाँच नहीं होगा इसमें, एक दो तीन चार पाँच हो गया। अब ए यूनियन बी लिखते समय आप क्या लिखोगे, एक दो तीन चार पाँच छः नौ बारह, ऐसे लिखना शुरू करोगे। ठीक है, एक तो ये तरीका है, एक तरीका ये भी लिख सकते हो आप इसे कि आप देख रहे होगे कि यहाँ तक एक दो और चार पाँच लिखने के बाद तीन छः का पहाड़ा चल रहा है, तीन का पहाड़ा, तो एक दो तीन पाँच को लिख दो, एक दो चार पाँच को, और साथ में लिख दो कि तीन का गुणज भी। ठीक है, आपकी मर्जी जैसे करना चाहो। यहाँ पे ये छः नहीं होगा, इसको सही कर लेना।
आगे बढ़ते हैं, अगला है चौथा, एक्स एक प्राकृत संख्या कह रहा है और एक से छः के बीच में है। और इसमें कह रहा है देखो एक्स जो है एक से बड़ा है यानी दो से शुरू होगा और छः के बराबर भी है कह रहा है, चार पाँच छः लिख दिए। दूसरे में कह रहा है देखो एक्स जो है वो छः से बड़ा है और दस से छोटा है, यानी सात से शुरू होगा और दस से पहले नौ तक होगा, सात आठ नौ ये लिखा है। अब इनका यूनियन हम निकालते हैं तो क्या लिखेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कुछ भी कॉमन नहीं, सबको लिख देंगे, ठीक है। अगला ए बराबर एक दो तीन है, बी बराबर फाइव है, तो ए यूनियन बी जब निकालोगे तो एक दो तीन लिखोगे, फाइव को इधर नहीं लिखोगे क्योंकि आपको पता है कि इसके अंदर फाइव पहले से ही होता है, ए के अंदर भी फाइव होगा ना, दिखता नहीं है वो, तो ए यूनियन बी में सिर्फ एक दो तीन ही आएंगे, ठीक है। बाकी क्वेश्चन ये है, दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन, तीन तक कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो दूसरा देख लो एक बार, ए बराबर ए बी दिया है, बी बराबर A B C, A subset है बी का, क्या ये इसका चिन्ह क्या होता था, सबसेट यानी उपसमुच्चय, यानी इस ए के सारे अवयव बी में होने चाहिए, तो ए के सारे अवयव बी में हैं, बिल्कुल हैं, ए बी इसमें भी हैं, तो यानी हाँ ए बी का सबसेट है, यानी ए बी का उपसमुच्चय है। दूसरा ए यूनियन बी निकालो, ए यूनियन बी निकालोगे तो ए बी और सी इसमें एक्स्ट्रा है, तो ए बी सी लिख दोगे जिसमें दोनों के अवयव आ जाएंगे, आंसर, ठीक है। कहीं नहीं आएगा तो पूछ लेना मुझसे, ठीक है, बाद में। अब अगला बोला है तीसरा क्वेश्चन, ए बी का सबसेट है तो ए यूनियन बी क्या होगा, कह रहा है ए यूनियन बी क्या होगा, इसमें ऐसा वाला आएगा सेट, देखो ए बी का सबसेट है मतलब जो बी है ना उसके अंदर ए भी है, यानी ए के सारे अवयव बी में हैं, यानी बी के अंदर ए भी आ रहा है, तो बी इस बी के अंदर बी भी है और ए भी है, तो बताओ ए यूनियन बी में क्या आएगा, जो बड़ा वाला है वो आएगा ना, यानी बी आएगा, क्योंकि बी के अंदर ए भी है, तो इसलिए इसका आंसर क्या है, बी होगा। समझ गए। इसका दूसरा हिस्सा भी बता देता हूँ यहीं पर, अगर कोई कहते बी ए का सबसेट है, उपसमुच्चय है, और ए यूनियन बी निकालो, तो आप आपको पता है कि ए के अंदर बी भी है, बड़ा इसमें ए है ना, तो यहाँ पर ए ही आएगा, क्योंकि इसके अंदर बी पहले से आ गया। यूनियन का मतलब ही क्या होता है कि ए भी होना चाहिए और बी भी होना चाहिए, दोनों किसके अंदर है, ए के अंदर है, तो ए होगा। जैसे यहाँ पर आपको पता है कि बी जो है इसके अंदर बी भी है और ए भी है पहले से ही, क्योंकि ये इसका एक उपसमुच्चय है दिया है। तो इसका मतलब अगर मैं बी लिखूँ यहाँ पर इसका उत्तर, तो बी इसका मतलब क्या है कि इसमें ए भी होगा और बी भी होगा, और यूनियन का मतलब ही क्या होता है कि दोनों के अवयव हों, तो इसलिए इसका उत्तर बी है। भाई यहीं तक कर रहे हैं, चार से फिर अगले वीडियो में करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। छोटी सी वीडियो है, देखो नौ मिनट की बनी है, क्योंकि कुछ खास इतना था नहीं, और मैं इतना सारा देखो बोलने में तो जल्दी हो गया ये सब काम समझाने में, लेकिन लिखने में आपको टाइम लगेगा ही, ठीक है, तब इसलिए मैं ज़्यादा नहीं करा रहा हूँ। चलो फिर बाय बाय।